लेखक क्रिशन परताब दा नौवल है क्रिशन परताब हाजरो अंग दस्वा मैं स्कूल जा हाजरी लॉणली दफ्तर चु बड़े आई सी के कलर्क परमेंदर खेरा ने मेरे चेरिवल गौन अलवेखिया ते ओदे मुँँ सुबाव की निकलिया ओए वेखो है स्कूल चे कैदी के तु आगया फिर मेरी हालत वेखे उची उची हसन लाग पया जेडा भी दफ्तर चावे साबनों हासा साखी जावे आजो मैं तो अनुते हाड जेल चो पजेई कैदी नाड मलोना मैं मी नेदे बकाया पै होई कमानु शुरू करनली अपनी अलमारी कोलनी लगा सी तेन चार साथी मेरे कोला आगये ते मेरी तर्स परी हालत ते अफसोस करन लाग पै मैं प्रार्थना सबाच जानतो पहला एक वार फेर दफ्तर च गया ते शीशेच अपनी सूरत त्यानल वेखी ता नाल सामनी कंद ते तेन चार मीने पहला खिची गई विद्यार्थियां दी गुरूप फोटोच अपनी तस्वीर लूई गौनल बाचेया वाकई मेरे चेरे ते बहुत सारी तब्दिली आ चुकी सी मैं चप चाप जाके प्रातना सबाच अपनी जमात वली कतार दी अगे खड़ा हो गया शब्द तेरास्ट्री गीत गाय जा चुके सी ये सुपरंत विद्यार्थियां दी हाजरी लाके मनीटर गैर हाजर विद्यार्थियां दी रोल नमबरां वली परची लेके मैंनो नोट करवाण ली आ गया जद मैं रेजिस्टर खोल के हाजरी परन लगा ता मेरे हाथ बुरी तरग कंबल लग पे पैन फड़ेया ही नी सी जा रहा है मैं रेजिस्टर ही डिगदा डिगदा मसा संबाड़ेया मुनीटर नी मैंनो सुबाव की पुछे सर की गल हो गई बिमारों ठेक नी लग देक हापो तो कई दिन हो गई बुखार चड़ेनू बस कमजोरी जी आ गई मैं जरा कू आलाय रेजिस्टर चल जमाच चल के हाजरी लोनेया मैं आनू रेजिस्टर फड़ोनेया ना चोनियां चूट बोलता प्रार्तनाव प्रांत मुर्दे हुए सारे साथी अध्यापक उच्ची उची गल्ला करदे हौली हौली तुर्दे जा रहे सी ते में निवाद मिले हून कारण सब एक दुजी दा हाल चाल पूच रहे सी आन्तच गल्ल मेरे वाले मसले दे आके रुग गई मैंनु ये ता पता लग चुका सी कि पुल्स वाले कोई भी कारवाई नहीं करनगे पर मैं अपने केस नूँ साथियाँ ज मजबूत वखोंड़ी दसे आ कोई नहीं मेरे भी उपमंग मंतरी तक ते मनुखिया दिया अधिकार कमिशन कोल शकायत किती हुई है उन पर जे फिर दे नहीं अपना की है अपा ता लैपटॉप ते शिकायत टाइप करके मेल कर दी दिये अगले अनु पा जड़बे जान दिये मैं अपनी या उंगलान ट दोरी फड़ी गई है पावे केस केस चोना दा कोई सिधा सबंद नहीं सी पर टेलिफोन थे सब एक दूझे तो एदी कंसोल एंदे ही रहन दे सी जमाच जाके रेजिस्टर ता में मेजते टका लेया सी पर हाथ वे चला पैन बार बार थिड़ करेया सी मोरे बैठे विद्या साल जा रहा है सी मैं ते मेरे विद्यार थी को दूझे नू चंगी तरह समय दे सी छेवी वाले पोड़े पाले जेश केता लौदे बच्चे हुन बार मी जमाच होए गबरू हो चुके सी स्कोल चे लेक्चरा रा निया बहुत यां सामिया खाली होन करके स्केंडरी दिया ज जना उठेया ते बेच्चे जखो के विलिया सर पड़ा इनू छडो परा सानू दसो तो अड़े की इसता की बणेया सानू सबनू पते तो अड़ा चगडा काफी वाच्चु के आसी सारा कुछ पढ़ेया होया खबारांची ये साड़ी लोडा ता दसो असी उन्हा वड़े गुंड़ेयानू चोकलेया मांगे सारे जने ओधी हांच हां मलोनिया कुछ ना कुछ बोल रही से ये सब सुन देया मेरा सेर खुन वाद गया मैनू अपने विद्यार्थियां द्वारा मेरा फिकर कीते जानते ड़ा ड़ा मान मैसूस होया मैं उन्हानू अद पचाद जी ग चले जाओ पड़ाया सी ना तो अनू हां जी उसारे कठे बोले उसारी पड़ायी गल्त सी एमें के ते पंगा न लेले ना जे के ते इस रात पैगे ता मेरे यंगू हाथ कंबर लाग पैनगे ते मीने बात तो अडेकार देयाने भी तो अनू पहचान अनू हर जाने ते अनू जाए स्वालानू बड़े प्यार नाल समझों दे सी ते आज आपी करवाई गई पड़ा इनू राद करी जा रहे है जद मैनू लगा क्यो मेरी यंगलांच रू रूची ले रहे है तो मैं होर वे स्थार देता अपनी जिंदगीच कोशिशे करनी है कि तो अड़ा किस दे करमचारी नाल है तो अड़ी सुनवाई होनी मुश्कली नहीं सगो संभव है तो अनू इन साफ मिलन दी बजाए तो अड़ी ते कोई भी चूठा के इस दर्ज कीता जा सकते है ये इसलिए किता भी ज्यान वाल ते आन नहीं देना जड़ा के मैं ते दूजे दे आपक द उन रहे साँ इननी देर च कंटी वाज गई मैं जमाच चो बार आ गया अगली जमाच दे कमरेच जान देया मैं सोच रहा सी विद्यार्थियान अपने अद्या पकदा किन्ना फिकर हुंदा है वेसलिए लड़न मरन लई वी ते आर हो जान दिया ये आखना ता बिलकुल गल कि आजकाल दे विद्यार्थी अपने अद्यापकां दा सतकार नहीं कर दे इना दिनाच मैं अपने साथी अद्यापकां खास कर मादा स्टाफ नाल गल करन तो खासाई कतर होन लग पया मैंनू अपने आपनू लगदा मैंनू बोलन च थलहाट हुंदी सी कई वेर गल मैं अस तकड़े विद्यार्थी चंगी चाड़ चामबकार देंदा तकई वरी खड़कावी देंदा सी के उन्नू नहीं याद आजांदी किसे विद्यार्थी नू सजा देन विले तकड़ा हो के माडे नल तक का करदा होई उस शब्द मेरे मूँ आप मु आरे निकल इना दिनाची दो होर कटनावाँ अपर गेंगा सड़ स्कूल दियांदे आपकावाँ बस दे देरी नल स्कूल तक अपड़न कारण परिशान सी आक के उन्नाने पूंडी चोटा जे टेंपू वाले गरीब जे ड्राइवर नल मीने दी प्रती सवारी पक्की कर ले दो दिन अगले दिन भी उननो अपनी पूंडी ते बिठा के ले आया साधे स्कूल पॉंच दे आनू स्कूल दे मुख दर्वाजे ते काफी रोडा पे आसी पता करन ते लगा पता लगा कि मिन्नी बास्ता मालक का अपने गुंडे लेके पूंडी ते ड्राइवर नो कुटना पे आ ते मिन्नी बास्ता मालक के उदे गुंडे स्कूल दे अंदर आके उदी शरें हम कुट मार कर गए वो विचारा गरीब ड्राइवर कुट खाके विए दे आपकामावल मदद दी आसनाल चाक रहा सी हर कोई अपनी समझ मुताबक कानूनी कदम चुकंडी आख रहा सी शायद बस मालक नो भी सरकारी जगात ते जाकी गुंडा गर्दी करन दी अपनी गल्ती दा ऐसास हो चुका सी उनने प्रिंसिपल नल फोन ते गल करके अपनी स्थिती स्पष्ट करन दा समा मंग लिया है अदी छुटी दे वेड़े उपेंड दे दो पंचैत मेंबरा ते ते इन च दमोनों पैय निकलिया थोड़ी की हस्तिया के तुसी पुंडी नो बंद कराऊ ए ट्रांसपोर्ट मेंखमा वेखे के उनने पुंडी चलन देनी के ने गुंडा गर्दी कर देंग गुंडे ओ यो पुंडी था चलेगी चलेगी ही चलेगी ये थे मैं लुहा लाखा हुंदे गुंडा गर्दी नो ललकार था गुसे चाहे हुए नि मैं पुंडी नो चलन दे गुंडेयां तो रख्या करन दी जिम्मेवारी भी चुक लेगी एक मास्टर दा अनके असिया रूप वेख के मिनी बसता मालक भी आपे तो बार हो गया मैंनो स्कूल चो बार आके वेख ले गई सी ते सारे जणे सानु दो आनु समझाण बजाँ चलागे हला थोड़े जे शान्त हुने प्रिंसिपल ने सारे अनु दुबारा अपने दफ्तर चे साधले आते अपना फैसला सुना आता महाल नु शान्त रखन दे जुरूरी ए पुंडी ना चले सब करमचारिया नु ताकीद कीती जान्दियों इस पुंडी दा उपयोग ना करन एस हुकम दी उलंगणा ना मत्तब होएगा किस बंदत करमचारी स्कूल मुखी दे आदेश नू मनन तो इनकारिया इसलही ओ निजी तोरते जमेवार होएगा एक तरह ना लोदान तिम फैसला सी अपने प्रिंसिपल दाई के पासर फैसला सोनके मैंनो तो सती कपड़ी अग लगए पर हुनकी तब ही की जा सकता सी स्कूल मुखी देश फैसले नाल मेरे दिमाग ची के गल को मन लग पई जे इससे तरहां दी शांती काइम करन ली जजने मेरे खलाफ फैसला देता फेर की वएगा मैं इस कटना नो अपने नाल जोड के वेखन लग पया सार यहां दे आपकावा देकर आँज कारां खड़ियां सी इसलिए असी अनो नो जोर पाया कि वारी वारी सिर अपनी गड़ी लेके आया कर जे गड़ी दा परवांद नहीं भी हुंदा थे पामे साड़े चो किसे दी भी गड़ी राख लाग पर उस बस ते कदे ना चड़न उस वक्त आओ हां जी हूं जी कर दियां रहियां पर अग गलनूं कदे विनी पुल्सकन गियां ये जंगता सी शा मोहमदा एक सरकार बाज्यूं वांग हार गय सी ती मैनू एक खत्रा होर भी मैसूसों ओन लगपया कि मिन्नी बस वाले वी मेरे ते हमला कारजा कर वा सकते दूजी कट नवी साड़े स्कूल दे अंदरी वापरी असी स्कूल दी चार द्वाले अंदर थे खेड मैधान दे आले द्वाणे सैंखडिदर राखत लाए सी चार द्वारी अंदर ले रोखता चल पाए पर बार वाले आनू पशुचर जान दी ideia इक ऐजडवाले ने ता स्कूल थे खेड मैधान ते पकका यह अव्जा कार रख्या स असी उन्हों कई सुने पेजे के अपनी अपे डंबक्रियानों खेड़दे में दान्चन ना लाके आया करें, पर अपने इस काम तो बाज नाया थी, हरो स्कूल समे दोरान भी होते पे डंबक्रियानों चुराण वासते लेऊंदा, एक दिन अक्के प्रिंसिपल ने स्कूल च स्टाफ भी उन्हों दे मगर होतो रहा, बच्चेयाने जान्दे सार पे डंबक्रियानों खेड़दे आया, उन्हों ते डड़े भी चलौने शुरू करते, आज इड़ी ने आवेख्याना था, एक बच्चे नू छलीया वांग पान सुटेया, मैं मुरे होके उस बच्चे छड़वाया थे आप उदी सूटी को के उदी पांच साथ जड़तीया, फिर सारियां पे डंबक्रियां स्कूल दी हाथ तो बार पजातीया, मदद ले गया, सारा स्टाफ ते पिंसिकल चुप चाप इन जारा वेख दी रहे, किस्से ने मेरा साथ ता की देना सी, सगो मुर पुलिस दा गुसा बक्रियां वाले ते लौन लग पे हैं, डिगी खोते तो गुसा को में आरते, बले होई तेरे वड़या यो देया, पांवे कि उस दिन तो बाद आज तक बक्रियां सारे स्कूल दी हाथ नहीं टपियां पर मैंनू मेरे साथियां दे बूल, पुल्स वाल लड़के कले रह जाना, उन स्टाफ चे चर्चे भी होन लग पे सी के इकने ता मनो विज्ञान चाड़ देयां इतो तक भी कहता सी, जद वड़े बंदेयां कोड़ों इन्हों इन्साफ नहीं मिलिया, ता छोटेयां ते दबा पाके इन्साफ लेंड लग पेया, उन्हा चो गला मेरे कोड़ फुज रिंगा सान, मेरे मन चोंदा इनाने ता मुखालों डौनाई यां, जद तू सोखे हलातां ची सी, तू आपकेड़ा किसे नल काट गुजारी सी, अगले यांदे जखमा ते लोणी नहीं मिर्चावी पुखियां सी, पो उतो होन, जेहो जियां रिता पाती हैं, ओभी चलियां होंदी हैं, मैं प्रिंसिपल नाल थोड़ा जात त्रडेंग भी रहन लग पिया सी, इस गल्ड वोने महसूस भी कर लिया सी, एक दिनो मैंनों अपने दफ्तर ची बुला के अक्षन लगा, वे एक छोटे वीर, मैंनों भी पता हूँ, उस दिन में एक गल्द फैसला सुनाया सी, पर इस साब मैं तेरी पला इखार तरी कीता सी, मेरे तो तेरी हालत वेखी नहीं जान दी, मैंनी चौनदा के, तो किसे होर नमी बिपताच पह जाएं, मैं तेरा प्रिंसिपल बात चाहां, तेरा वड़ा परा पहलना, एमें मेरे नाल नराज प्रिंसिपल खुश्वन सिंग ने मेरे ते अपना दावा जताने बड़े प्यार न लख्या, उस द्वारा बोले गए शब्दा नाल मेरी सारी नराजगी दूर हो गई सी, मैनू मैसूस होया के, हासा ठठा ता वकरी आलूं दिये, पर अंदरों सारी मेरा फिकर कार रहे है, हाकम सिंग ताली वाल दा हर वेले मेरी नाल पर चावी मांग रहेना ते अपनी संगर्षपरी जिंदगी चो कोई न कोई उदारं दे के मैनू होसला देही रखना, मैनू कुझ कुच एरले मानसिक तसली देदन्दा सी, सिरेदा मजाखिया दलेल वाज हसमुक जथे बंदी प्रती बद ते द्यापन के तेनू सुमर्पत वो अपनी सेवा मुकती तो बाद भी पिछले कई साला तो इसे स्कूल च लेक्चरार वज्जों बिल्कुल मुफ्त सेवा कर रहे हैं, जिस कारण मैनू नैतिक सहारा मिलेया होया सी, मैं अपने आपनू शान्त रखन दे कुझ नमें तरीके भी अपनाए, उन मैं किसे दी भी गाल्च ज्यादा हुंगारा पर नो तकरीबन हाट गया, जिस केसे मुद्धेते भी बैस होन जा रट्टा वद्धन दी पूरा मासा भी सुम्भावना लग दींदी, मैं उतो दूर रहन लग पया, मैं अपनी वेली कंटी चला जानदा सी, आंग 11, जिस तारीक नू जाजदे नोटिस दा जवाब देन ली आख्या गया सी, मैं अपना जवाब पेश करन ली, अपने वकील दे नाल जाके जाजदी के चैरी हाजर हो गया, किसे गोर मुकदमे दी बैस चाल रही सी, ते असी कुरसियां दे जा बैठे जाजदी के लवी जीक वारी गुडी सी, उमर्च मेरे तु 6-7 साल छोटी होएगी, मैंनू अपने आपते पहली वार गिलानी आई, कि मैं जही कोई प्राप्ती क्यों नहीं कर सक्या, कि मेरे तु वड़ी उमर दे बंदे भी मेरे को लो इंसाफ दी उमीद रख दे हूँ, उन्हों एक एक वार अपनी ती जीज माज पढ़ दी बेटी याद आई, कि कियो भी ये इस तरहां दी वकारी सीट ते पोज सक दी है, उते बैठे मैं मनी मन्च अपनिया बेटियान उच विद्याद वोंदा निश्चा पहला नड़ों भी पक्का कर लिया, साधी वारी जज ने साधे मुकदमें बारे कुछ जानकारी हासल करनी चाई, फाइल ते सरसरी जी नजर मार दी पुली, क्रिशन परताब कौन है, मैं जी, मैं उत्तर दिता, तो डर रोडा की है, जज ने बड़ी प्यार नल पुछेया, मेरे बोलन तो पहले नहीं वकील बोल पया, कोई रोडा नहीं सर, आय साधी रिजिस्टी ते आय इंतकाल दी कपी, जगा सरकारी रिकार्ड मताबक मेरे मुखकल दी है, किरपा करके नूँ चेक कारलो, ये मुकदमा बेब उने आद है ते नू खारज कार दी हो, प्लीज, एदो में गवंडी ने जज ने पुछेया, नहीं स गुर्ने एक सिंगदा कार ता काफी दूर है, वकील ने अपनी फाइल खोली ते नक्षे ते हाथ राके जज नो समझान दी कुशिश कीती, सर आया गुर्ने एक सिंगदा कार, आया साधा, ये ता शरारत नल दर्ज करवाया होया मुकदमें सर, ताके सानू बिना वज़ा प मैं चुप रहें ची अपनी पलाई समझी, जज ने अगली तरीक देती, बार आके मैं वकील नो आके तुसी जज नो ये क्योंनी दसिया कि गुर्नेक ने गली तेना जैस कबजा किता होया, वो दा मकान का नून नंटैन वाला ही है, इस करके उननी चूठा मुकदमा किता है, पुलिस दी दखल अंदाजी ते, तक के दाता नाम भी नहीं लिया गया, वो ये पोले आया दालत है, ये ते ओही गल हुन दी है, जिदा जिकर केस छोगे, जे तो गुर्नेक दी जगा दी गल करनी है, तो वकरा केस करना पहना है, जे तो पुलिस दे तक के बड़ी गल एस दालत है, तावी तेनु वकरा केस कर दर्ज करोना पहेगा, जदे गल्ला अपने केस नाल से बंदती नहीं, तो तुँ ही दास, मैं गल्ला के में कर सकता, चल तेरी कैन अनसार कर भी दिन्दा, जाज ने सोचना सी के के होजा वकील है, इनु केस दी मुढली जानकरी भी नही पता कनों दा, उन्हें अपने वलों पूरा स्पष्टी करन देता, सर अपने बंदे गल्लां ता इस नजामनू बदलन दियां कर देने, तुसी वी कर दें, मैं वी कर दा, अपनी सोच वाले सारी कर दे, जद जज्जानू पूरी सचाही पतानी लगे गी तो इनसाफ की अपने वकील दी पहली पेशी ते, उस दुवारा पूरी सचाही ब्यान ना कर सकन दे, अंदरों अंदरी दुखी होया, गुसे नाल पर सैज मते नाल बुलिया, एक कनूनी गल्लाने पुत्रा समझ जाएंगा, होली होली, बार मैं पका काम रेड हां ते, लोक भी मैनू पका काम रेड समझ दे, पर अदालत दे अंदर जाके मैं वकील ही होना, पावक होया होया, मैं ता सारी सचाही बोल देंदा, क्योंकि मैं काम रेड हैं, पर जज़ था नहीं काम रेड, उनने ता तेनू कनून मताबकी गल करनी हों दिये, एसलिए सानू भी एत्या आके, कनून मत कि ही गल करनी पेंदी है, वकील बन की, मेरे बराबर तुरे आजन्दा वकील मैंनो समझा रहे हैं, अदालत अगे सचाई बोलन लगे जी, काम रेडी कब रही जान देया, ता नजाम की सवाब दलना है, मैं वकील नू मिठी जी टुकोर कीती, एक जणा कला सचाई दास देगा जज कनून मताबक फैसला कर देगा, पक्का की करेगा भी सच दे उल्ट, दस, एहो जी था, ते सच बोलिया की करेगा, वकील ने वकालत देना जरीयत उगल केती, कुछ भी होवे, वकील नू अदालत विच पूरी दे पूरी सचाई पेश करनी चाही दिया, पहां में फांस प्रावाय ना दालतां विच ता हर वकील नू एंजी बोलना पैना है, आए मैं कलाई स्टैंड लेकि अपने मुवक्कल दा, तू आगे में कुटवा दिया, कि मैं कामरेड वकील है, अजे ता केस दाखली होया है, जे तन्वे लागदा है कि मैं सही पाक पेश नहीं कीता, तू अपना वकील ही होर कर ले, मेरी यां दलीलां तो इना खिच गया कि उन्हें मेरे केस वड़ा लफावा मेरे हाथ ते तरता, वकील दे इस वरतारे तू मैं एकदम तरबक गया, अपनी कीती इस बिबाग दे दिले राना गलती दी मौफी मंग के, उ तो अपना खेड़ा छुडवाया है असी, मैनू लगगा मैं ता पहली वारा दालत दा मूँ वेख्या है, ता रोज दा काम है, इनू जयादा पता हुएगा, इसलिए मेरा हैसना ले इस विशे ते बैस बाजी करना बिकार है, उन्ज भी आख देने वकील वैद तेर सो ये नल कदी भी नी विग मुनुखी मान भी की होजा हुँदा, बुरे हालात वेचे दा किसे दे भी की नी बज़दा, वकील तो ता मैं माफी मांग की खेडा छुडा लिया, पर कचेरी तो कार वापस परत दे, मेरे मान ते फेर पहला वालियां सोचा पारू होगी है, देल ते दिमाग चाही आरे आ कि वकील ने जा जगे पूरी सचाई ब्यान कियों नी सी कीती, कि तेनू भी पुलिस ने खरीत जांदब काता नी लिया, फिर दूजे पल ख्याल होंदा, जे विकण वाला हुँदा, ता आज नुए भी दूजे वकील वांग जिन्देगी दिया, सारे सुक्सूल ता मानदा जेड़ा बंदाओना काले वेले आंच जादे पताई नी सी लगदा, कि नुए कौन मार गया, विक नैसी लिफिया था, आज दे वर्धी वाले, चौँ छिलड़ांदी मारात्वाद अगेवने की चुकने, पामे असलियत को जिवी हुवे, पर मैनू अपने मुकद मेदी प जो निकलिया, अपा वकील बहुत ही मारा कार लिया, उन्हें जाजनू सचाही ता दसी नी, कार दियान वी आज सी, कि जदो जाजनू सारी सचाही पता लगेगी, ता उन्हें पहले हल लई केसनू खारज कर देना है, अपना खेडा चुट जाना है, शायद इस सब कुछ इस कारन होया सी, कि मैं सबनू यकीन दो आया सी, कि मैं पहली तरीक ते जजनू सब कोई दस देना है, तो मेरी सचाही सुनके जजने सबंदत पुलिस का करमचारियां थे कि इस दर्ज करन ली आख देना है, चुट की जी कि इस खारज होके अपना इस खल जगन तो खेडा पहली तरीक चिके इस खारज ना होन कारन मेरे वांग मेरे कारदे भी परेशान हो गये, पर सब्तो वद दर्द मेरे दादा जी नू हया सी, वो इस मसले बारे सब्तो वद जिन्तत सन, वकेल माडा होन दिया मेरी यां दलीला सार्या नू जाचरे गया सी, पर मेरे पिता जी अपने उस दोस्ते अटाल यकीन सी, साड़ी होरी चर्चा तो खिज कियोना ने अपना फैसला सुनाता, अपपा पामे केस हारी है जजती होन ता इस केस नू अशोगी लडेगा, विटो पावर वर्गा, विटो पावर वर्गा ये फैसला बदलन चाए द्या विरोध करंद अगली तरीक्च पंदरां को देंदा समासी एसली वकीलनू बदल लेन वाले विशे दी, चर्चा बाद विच वी पिता जीतो चोरी चुपोरी कीती जन दी डी, सारे टबननू वकील दी सक्चाई नू ब्यान ना करन वालियां गल्लांते डड़ाई गुसा होन दा से, इकता पुल के मल्लो मल्ली हासा आगया, कई दिन असी कमले आंदे टोले दी अंगल्लांक कर दे रहे, उना दके में पार उतारा होया सी, साड़ा वकील सा डेली हासे दा एक पतर बान चुपका सी, मैनू ता ये तसली सी पामे वकील सानू फोरी तोरते कोई रहात नही दिवा सक्य पर खुद एक हासे दा पातर बन के साड़े कार्च हासा ले ओन दा कारन तब बनी गया सी, हासे मजाग तो पासे हड के जद मैंगम बीरता ना सोच दा ता मैनू अपना वकील साही बंदा लगन लग पान दा, मान चौन दा जियो सिर्फ मैनू वकौन लई जजनाल मुकद मे तो बारी बैस करन लग जान दा, जजने पहले हले स्टेदा हो कम कर देना सी, ते जो कनून नू छड़के अपनी कामरेडी को टन लग जान दा, ते जजने उनू पागली समझना सी, वकील नहीं, सब तो बड़ी गाले के जियो सारी सच्चाई को वेली दास दन दा, ते पव जारी रखी सी, कोई कुछ हाक दा, कोई कुछ मच्छी पत्थर चाट के ही वापस हों दी है, कार दिया तो चोरी जद मैं इस बंद च, बार एस सोसेशन दे साब का परदान दे, नमी वकील हरंदर सिंग सिद्धू नो मिलके सारी राम कहानी सुनाई ता, उन्हें साड़े व जारी इस तो बारी इक भी गल करनी कनून दी लंगन है, जाजपा में सब कुछ वेखदा समझदा होए, पर उक कनून तो बार जाके फैसला नहीं दे सकदा, साड़े ली सदारंजी गल कनूनी नुक्तियांच बड़ी विशेश हुन दी है, उधी आखी अंतली गल मैनू अपड़ा वकील ठीक मैसूस होन लग पया सी, मेरे मांच ओदा जो जरा को बुराक्स बन गया सी, ओ हुन साफ हुन दा जा रहा सी, अंग बार्वा पुलिस मैक में द्वारा जिन्यावी जांच पड़तालां की थी हैं गयां, उना दियां रिपोर्टां हासल कर ली, मैं आटी आई पाई इसी, जद किसी अरजी दा मिथ्या समा पूरा हो जान दा, तो मैं तुरंत इस बंद याद पतर भी मैक में नूपे जन लग पया, मैं पूरा ही यकीन सी के मेरी 118ी नंबर ते कीती शकायत जरूर रंग ले आएगी, यह दी जांच हो चुकी सी पर मिथ्या समा पूरा नी सी होया, जिस दिन इस जांच नूँ होई 15 दिन होगे तो मैं इस नंबर ते फोन मला लेया, उपरेटर ने दसे जांच ले एक मीन दा समा मिथ्या गया है, इसे लिए आज कोई भी रिपोर्ट नहीं आई, उदो ताको डीक करो, एक ही दूजियां जांच ले पंदरा दिन मिथ्या जांदी या ते जे पुलिस वाड़ेयां दी शकाया तो वे ता मीन न, ये ता सरा सर बेंसा फी है, मैं आजे बोली रहा सी पूरी तरह मैं गुसे चाया कमले वांग बोली जा रहा सी, मैंनू जांच दे पंदरा दिन वता आदें दी खबरे ने चट गेना लगी कि मैंनू एक होर बेंसाफी बरताष्ट करनी ओक्खियो रही सी, वक्त लंगदा जा रहा सी ते जिन्ना मैं आपने आपने आपनें सु जो पूलिस दी रख्या ही कर दी है, फिर मन चौनदा के इंसाफ जरूर मिलेगा, पर फिर हो एस पी दे बोल यादा जांदे, तुसे एक सो क्या सी ते ही शिक्याद कीती है न, पामे एक लग क्या सी ते कर लो, इंकौाइरी ता मैं ही करनी है, जो तुसे जो कुछ करना है, क पर लो, शरीकां दे बोले हुए बोलाँ वर गे, एस पी द्वारा बोले गे, शबद जदों यादांदे, मेरे मन तान्वा गलादन दे, मन उखे चड़दी के साड़े देशता है कि हुझा कनून है, दोशी भी होई है, जांच करन वाले भी होई है, जे सरकार साच मुची रोकानों इनसाफ देना चौंदी है, तस सब विपागां तो कटिया खसलत वाले इस विपाग दे विरुध हुए याश कैतां ले, वखरा विपाग जो के ना दे उपर दी होई, क्यों नहीं बणों दी, फिर मान चौंदा, आम जनता तो सरकार ने की दाने लड़े, वो क्य रिंदियान, अजे याँ गला सारा देनी मेरे जैन्च कुम दिया रिंदियान, मैं आम वांग स्कूल जानदा, आजानदा, अपने दोस्तां दे दते मिठे मिठे तानने मेडे वी सेंदा रिंदा, कई बर मैनू खेज भी चड़ जानदी, पर मैं अपने आपते कबूर रख ये इस वर्तारे नुसेन दी एक तरा दी आदत जी बनगी सी, पर करदा सारा महालों दासिया प्या सी, हर किसी नुए इस मसले दी चिंता सी, क्यों इस मामले दा की बनेगा, कर्चों हासा, खेड़ा, तकरीबन खतम हो गया सी, बेशक कर्च चुला आम वांग तप्दा सी, क कौन बाद बाद बाच जान्दे, केस कूसता चलदे ही रहने हुंदे, ये दा ये मतलब तानी भी किसेने चाजनल रुटीन नी खानी, जे मुकदमा लालबा दर्शास्त्री दे वेलयान छोया हुंदा, तो उने अपने सारे टबर नू, पक्के देश पाग तान्दा टबर के सन्मानत कर देना सी, कि मेरी अन बचाउ स्कीम कारने टबर ता कुछ खान दे नी, अमिताने टांच लांदे आख्या, आहो फिर तैना पुलस वाले नू पुठालम काया होना सी, कि तड़ी पक्का मा अन खाके भी लोकान दा सुख जैन हडप्पी जान दे नी, ये नानू राब्बे नानू उत्तिल जाके सुटेगा, जित्तो इना दी अवाज भी किसे ने नी सुननी, मेरे पोत नू एमें खराब करी जान दे, वे किनना लिस्सा हो गया, पोत रजगेर उटी खाया कर, इनाने ता पॉंकी जाने, मेरी मा मेरे मुड़े ती हाथ राख दे, मेरे व आज हर हाले चा फोन आएगा, मेरी हाले तो सर नलायक वद्यार्थी वरगी होगी, जिनू पताता होंदा है, वे उने फेली होंदा है, पर फिर वी नतीजे दे देननों बड़ी बेसबरी नालो डीक दै, उस वे द्यार्थी दी हालत होदों होर वी पाणियों पतली हो जान जो दो मिठे देन ते भी नतीजा नहीं होंदा ते उदे मांच एक मद्दम जी आस सुन दिया कि शायद पर्चे वे खनवाले ने तरस देदारते उनू पास करता होई, हेल्प लाइन दुआरा खुद मिठे गए समय तो वद तिन देन भी बीत चिके सी, मैं मानी मान फैसला कर लिया कि उन्हों दुबारा फोन नहीं करना, एक दिन सारी चुटी तो बाद मैं अपने एक सै करमी दी गडीच बैटके कारवल नू आ रहे है सी, रस्ते च मेरी मेरी मोबाइल दी कंटी वज्जन लाग पी, स्क्रीन ते नंबर वे कि मैं समझ गया, फोन नंबर ता पुल नहीं है, ते उन्हें हाँ जा ना दियां सोचांच पैने मैं फोन ते गाल करन वाले बटन नू दुबारता, मेरा नाम ते पता पुछन दुबाद उपरेटर ने स्सपी दफ्तर वलो पहुंची रिपोर्ट नू पढ़ना शुरू करता, जांच करन ते पाया गया कि शकैत नाल सबंदत जगा गली चे बाद देका टेदी छड़ी हुई है, शकैत करता क्रिशन परता आप गली ते ने जैस कबजा करना चौन दे, जड़ी के पिछले पचीती वर्यां तो गली वांगी चल रही है, जब नाम सिंग ते मलकीत सिंग नू पुलिस मुलाजम होन करके पा जड़ी नी जी, मेरी रिजिस्ट्री चे जगा मेरी नाम बोल दिया, मैं सारे सबूत ते गवाँ पेश कीतिया जी, तुसी मेरा केस एंज के में दाखल दफ्तर कारदा होगे, हाँ हाँ तो अड़ी अवाज आ रही है, तुसी मेरी गलवी सुनो, मेरी अवाज गड़ी चे स नाल बेठे सारे नू सचाईदा पता लग चुका सी, इसली किसे नी भी इस विशेते गल करनी ता दूर कोई हूर गल भी नी छेड़ी, छोटे जे सफर दोरान मेनो ओना दिये चुप मेरे ना लफसोस परगट करन वड़ी लग रे सी, कार पुज के जद में सबनू इस अगले दिन जद मैं स्कूल पुजा दफ्तर चुह हूं दियां, गलना मेरे कनी पैन लगी यां, तो मैं जान बुज के बार ही को गड़ करना जे बन के खड़ो गया, तैनू आखिया सी ना, ये हेलफुल पलाईना ये हूं दिया ने, मामला ठड़ना पाउंड ली, मैनू त दा तजर्ब है, ताही ता हुए कठोके आगदा सी, मैं दस्यात असी तो अनू दे, विचारा, बाल ये दुहां यां पाई जावे फोन ते, असी ता अपनी लता मंगेश कर वाला गाना भी बंद करता सी, पर मजा आगया, इस भूत दाई जावे, अगला नकारी जावे, हा इनना कुछ सुनके अंजान जिया बंदा में दफ्तर चावड़े है, तदो में जने चुप हो गए, मैं जान बुझ के पुछे की गला है, स्वेरे स्वेरे ने खोश होई फिर दे, उनना ही असी ता अपनी अमन्दी गाल कर दे सी, अज़े भी छड़ा तुरिया कर दे, सरक आके टालती, हाँ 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 तुरिया फिर दया जी भी, आख के अदों में जने फिर हसन लाग पै, उननानू लगा के जिमें मैंनू कुछ सुनेया नहीं सी, पर मेरी हाई एक ते साप लेटन लाग पै, के मेरी इस हारते उननानी हम दर दी ता की ज़तोणी सोगो गलां कर कर के हस दिया, ये ता मैनू पता सी, पेट पेचे ता सारी हस दिया, पर मेरी सबंच हो रेस हाँ से ठटे नू मैं अपने कनी सुन लेया सी, उन मेरे लिए ना तान्य अनू सैना होर भी मुश्कल खून लाग पैया सी, पर मैं देलते पथर राखे स्तिती दा टाकरा कर रेया सी मुकद में दी अगली त्री कौन वाली सी, एक स्वेर में आम वांग अखबार चुकिया, सरसरी जी निगा मारने शुरू किती, एक खबर ते मेरी नजर इननी ज्यादा टिक गई कि मैं सारी खबर पढ़के ही सालेया, ये खबर साड़े जिले दी बार एस्सोसियेशन वोलो काफी किन्तू प्रंतू किता गया सी, अपने पहली पेशी वाले वेले मेंनू तो जज़ बड़ी स्यानी ते अपने काम चे निपोन लगी सी, फिर मान चाया के तेनू की पताया दालतां दा काम काज के में हुन दै, हो सकदा वाक्य ये ना जजजानू अदालती नेमा मताब के में करना वकील ने सरसरी जी दसिया, मैं इस हड़ताल दा असल कारण पुछया दा पता लगा के चुटियां दे में ने चे ना जजजान कूल, एक सो नौ मुकदमे पहुंचे सी, तेना जो सिर्फ एक अरजी ते स्टे दे आडर होय सी, बाकी दे किसे भी मुकदमे दा स्टे ना होन वाले 108 केसांची शामल होना, मैं वकील नौ पुछया, ओर इना ने तेरे वरुद पाकिस्तान दी अदालत चे लाया सी, इत्थी लाया सी केसे, इना जी तेरा केस है, वकील ने मैनू मजाख दे अंदाच उत्तर देता, बाकीयां दा ता मैनू पतानी, पर आप पुलिस वांग विके हुए ले, मैं अपनी दलील वकील अगे रखे, हाँ अपना केस ता लाग गया, बाकी सारे तानी यह हो जे हो नहीं, वकील ने टेरा जया होके आख्या, जे तो अनू लगदा सी साधे वड़ा केस साही सी, तो अधे स्टे नहीं सी होना बंदा, कट्ट कड़ तो अनू ता मीटिंग चे गल रखनी चाही दी सी, जज ने स्टे ना करके साही वैस लागेता है, मैंनू लगगा के वकील नू मेरी गल जच गई, उधे चेरे तो भी लग रहा सी, कि उन्नू मेरे ते तो अजय स्वाल दी उमीद नहीं सी, मैं भी जरा कू ता चा गय मैं नाली बुलिया, जेड़े 108 के स्टे नहीं किते गई, कि उन्ना दे किसे वकील नू भी नहीं लगगा के जज जाने साही फैसले किते है, कि उन्ना नू भी मैसूस हो रहा है कि उन्ना दे पाख वाली पार्टी नू स्टे ना करके जज जाने गलती किते है, जे वकील कुल प्टे होने आपके जाज ने करी जा रहे। वकील ने अपनी दलील दी। अपने केस वीच भी ता जज सुनी सुनाई गल्च नहीं आई इसे लिए उन्हें स्टे नहीं देता एक ही के जज नू लिखके देता हो के थे पचीस साल लाँ दी गड़ी चल दी सी हो तो स्टे दी उमीद पाड़न लाग पो मैंनू तर जज सही लाग रहे ने तो अड़े व जिलते की बीच दी है बिती जावे कोड बैठा साड़ी बैस नू सुन रहे पहरावे तो सादा जय जाद दा एक बंदा सैथ सुबा बुलिया ओ भी मेरे वड़े वकील दा एक साइल सी पर उस दे बोला तो लाग रहे है सी को दा सही केस स्टे होन करके ओ वकील नाल कुझ न है इसलिए तो अडे नाल में इस विशे दे बैस नहीं कार सकदा ये बढ़िया कनून नी पे चीदगी वडिया अंगलना हों दिया ने तुसी ये नानू समय नी सकते इस बैस ना पो मैंनू ता हैरानी हो रही है तेरे वर्गा पड़ेया लिखया बंदा वी मैंनू अजय ब मैं राज हो जान दे डर का रंचो पता हो गया पर मेरे दिमाग अंदर बड़े टेडे स्वाल खोरू पाई जा रहे सी मैं तब पिछले तेरा साल तो ऐही पड़ाउंदा आ रहे है कि नियाम पाली का बड़े सुतंतर हुन दी है उस पर कोई दबा नी पाया जा सकता है थे अपने दूसरी अपने जरूरी कागस वकीलनों सौंप के में कारनों परत रहे सी ता मैंनों वे बैस फेर याद उन लग पे दिल ते दिमाग चे गलकार कर गई कि की वकील एही समझ दिया कि जज फटा-फट केस दे तो स्यान है जो नहीं दिन दा ता अन जानते भीब कु ज जज जमरुद सर्व समतीनल हड़ताल करन दा फैसलाता जानों इस तरह हैं कि सारे वकील ही चाहूं दिया हर केस्ट स्टे होना चाहिए चाहिए होना दा मौकल सही होए चाहिए गल्द इनसाफ दे राद से रहे इस फैसले ते एक जुट क्यों है कि वो अपने किसे मुकदमे चाहिए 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 चाह कई कुछ सोच के मैं चुपपी कर गया उन्ज चुपरेन वेची फाइदा सी मेरे सच्चाई वाले रॉले नू की ने सुनना सी पहला पुलिस ने केड़ा मेरी सच्चाई नू सुने आ सी मेरी हैसियत भी की सी गुरोधियां वलो मेरे ते कीते मुकदमे अनुसार कनून दिया नजरांच ता मैं एक परादी सी निड़त तक के नल गली ते कबजा करना चाउंदांते नजायस कबजा तारी गुर्नेक ठीक सी जने सई समय ते अदालत नू जानकारी दिती कि जे उस मसले ते जल्दी कारवाई ना किती गई ते मैं गली दी सरकारी जगा ते काबस हो सकता उन्हें चितावनी भी दिती सी कि मेरे इस कारजनल एदा नुकसान सारे सुमाज नू उठाना पैसकता मनी मन्च मैं हो सजय सुमाज से वी गुर्नेक नू किरना परी लानत वी दिती मेरा दिमाग इना परेशान सी के के हुजे वकील है तेड़े अपनियां सामियां दे हाग का चाय फैसले आते भी किंतू प्रंती करी जा रहे है फिर मन्च ओन लग दी कि किते साड़े वकील नू भी पहली पेशी थे कि स्टेर ना होन दा अफसोस ता जरूर होया होएगा फिर मन्च आया कि अजे या नहीं कार सकता वो ता पका काम रेड है मान जे होसलेच होन दा के फिर ख्याल होने शुरू हो जान दे के काम रेड होन दा मतलब है था नहीं कि उन्हें अपने बच्चेयां दा पेट नी पाल लाना एक केस सी ता उधी रोजी रोटी ने फिर मन दे ख्याल पारू होन लग जान दे के जे एक काम रेट सी ता इनू कटो कट मेरे वड़े केस दी उदारन लेके बार देश फैसले वरुद डट जाना चाहिदा सी जादा जे आ कुछ भी ने इसी हो सकया ता मान चेक डार बैढ़िया के कि ते असी चूठे दे गल्त ता नहीं है ज़रे सडे वकील ने अपने आपने आपनों ही गल्त मान लेया के जज़ान दे वरुद पोगत रहा फिर मननों एक चूठा जातर वासा भी होन लगता के सड़ा वकील हड़ताल चे शामल होकी लोकानों जागरू करना चौनदा सी इस निजाम ते तो लोकान दा मो जिनना जल्दी पटकेगा उननी जल्दी जते बंद होके गलत नीतियां दे विरुद अवाज बुलांद करनगे शैद्वेस करके बार देस फैसले दी हाकच खलो गया ये सब मेरे अंदाजे सांच फिर पिछले कई दिना तो परशासन द्वारा मेनों तांग परेशान की ते जानदा नतीजा के मैं जे यां सब गल्लां सूच दा रहेंदा सी आपी उल्टे सिद्धे नतीजियां ते पुझ जानदा सी अंगलों तेर्वान इना दिना ची मैं किताबां पढ़नीयां तो दूर दीगाल अखबारां ते भी सरसरी जे निगा मारी चड़दा शेयद इना दिना ची मेरे दिल ते दिमाग नू तसली दिवान वड़ियां उस सारी आखबरां पर काशित होनीयां सी जड़िया मैं वड़ाइयां दे फोन तो बाद ही पढ़ियां सी पहली खबर मेरे मामले नाल सबंदत पुलिस इंस्पेक्टर दे मुटतल होन दी सी मेरे एक दोस्त ने बड़ी चान आल मुबाइल फोन ते खबर सुनाई सी पर मैं अखबार ते अनाल ना पढ़िया हून कारने तो उस तो सबंदत अखबार दा पना नमबर ही पुच्छिया सी जड़ मैं इंस्पेक्टर दी मुटतली सबंदी खबर पढ़ी ता मेरे प्यार तरती ते नहीं लग रहे सी पामे के उधी मुटतली दा मेरे केस नाल कोई विसबंद नहीं सी पर मैंनू एई खुशी हो रही सी केस गंदे बंदे ने साड़े नाल बड़ी माड़ी किती कुदरत ने देर स्वेरो दा फालता उनू देना ही सी ये इंस्पेक्टर अपड़ी मुलाजमानू बचाउन दी खातर सन्नू घराब कर रहा सी उन जाद खुद खजल खुआर होएगा खुद उस मानसिक पीड़ चो लंगेगा तो उनू अपणिया कीतीया सारियां वदी कियां भी यादाउन गिया ते मैसूस हुई होएगा साड़े कार दे नाल वाले गली चे बैटके पीती हुई दारू ते खादे मुर्गे जादो दी पिठ वे चो बांगा देन गे ताउनू मेरे नल केती नजैस वदी की भी जरूर चेते आएगी उस इंस्पेक्टर दा बाच की बढ़ेंगा मैंनू इफिकर नहीं सी मैंनू सिर्फ एई होसला सी के मेरे नल तका करनू वाले एक अधिकारी दे पाप पांदा कड़ा फुट गया है उनू सजा मिलन दी शुरूआत हो चुकी है एक शामपू लपले के मैं सहर नू अजे करू निकले आई सी ता एक हूर में तरदा फोन आया टीवी लाके वे तेरे आड़े डी एस पी नू मतल करता है उच चैनल दा नान दसने खुशी च बोलिया किड़े गेस्ट मैं इनना ज्यादा उत्षाथ हो गया सी कि मैं मुबाइल नू मसा ही अपने हथाज काबू कर सके फ्रीद कोट गया सी किसे दे जमीन ते कबजा करन अगले भी पहुंच वाले सी उनने दी वर्धी दी परवान ना कर दे आयनू कबू कर लिया खबर अनुसार बज़ के ता निकलाया पर अगले ने यह दे ते केस दर्ज करवाता ते सरकार ने मौतल कर देता मेरा दोस्त मैनू दस्दा पे गया ते मेरे पैराण दी गतीवाद दी गई फिर मैंनु पताई नी की सुजया मैं सैरली अग्ये जान दी बजाए उत्विकार नू वापस मोड़ पया आप जाके ए खबर टीवी ते चल दी वेखना चौन्दा सी चेती नल का रवड़ दी मैं टीवी चालू कीता दसे होए चैनल वाड़े बटन दी रिमोट उत्तो दबले अजे भी यो खबर स्क्रीन दी हेटली पटी ते बार बार आ रही सी खबर पढ़के में ठंडा साल या ये होजे गंदे बंदे अपने आपी एंजे कुत्ते दी मौत मर्दे हुन देया ये नवी बहुत आत चुकी होई सी टीवी ते उससे खबर नू वेखदी होई मेरी मा दे बोले होए बोल मेरे कालजे नू ठंड पागे ये बोल किसे दी रोटी खोस जानकारन नहीं सगों किसे द्वारा अपने ओदे दा दो रुप योग करके मुल मजलूमानू तंग परिशान करन करके दिल दी डूंगी तयां चु सुबाव की निकले सी एस खबर नू विस्थार ना वेच सुनन ले यसी साना टबर देर राद तक बैठे रे पर पूरी खबर आई नहीं सी रे अन्ता चसी स्वेर विले अखबारांच पूरी विस्थार सैत खबर पड़ंदी उमीद नाल अपो अपने विस्त्रियांदे चले गए उस दिन बच्चियानू पतानी केडा चा चड़े आसी के बड़े दिना बाद सानू खोश वेक के नच्चनों टपणों हटके सोनदा नामे नीसी ले रहे हुन खबर नू विस्थार्च जाननली स्वेर अखबार आउन तक दिव डीक करनी पैनी सी अगेत आपने फिकरांच नीद नीसी होंदी परोस्तनी के जीव जी खुशी कारना अख नीसी लागरे इस डीएसपी ने सानू इनना ज्यादा तांग परेशान कारता सी कि साड़े सारी टबर दा सुख चैन जानू खांबला के उड़ गया सी एक जगत पर सेद सच्चाई है कि लोग अपने दुखतों ना दुखी नहीं जिना के सेदे सुखतों मेरे ताजे ताजे बने दुश्मन मैनू दुखां ते मुसीबतां चपा के खोश होई फिर दे सी आज जी उठ पहाड थले आज चुका सी आज मेरा एक वरोधी पूरी मुसीबच करे आया सी ते मेरे लिए तै खोशी दा मौका होना सुबा बक सी पहली या रातां दा फिकर च चाकना ते उस रात नू चात ए खोशी च जाके लंगो आण दा अंतर मैनू समझा रहा सी खोशी च नीद ता चू मंतर होगी सी पर उस दिर मैं कमरे दी अंदर बार दे गेडे नहीं लाए सी स्वेर होन तो पहले मैं उठ बैठा मैनू सिर्फ ते सिर्फ अखबार आण दी उडीक सी जद भी दर्वाजे तो थोड़ा जय खड़का होंदा मैं चाटपट बुए वलनू पाईदा सी मेरी उडीक छेती खतम हो गई जद मेरी तरस देख करना देवेच अखबार बई दी अवाज बई मैं चाटदेने अखबार चो कला एस बंदत खबर नू पालन लाग पया पहले अखबार चो मैंनू नराश्चाई मिली चेती देने दू जेनू फ्रोलना शुरू केता मेरी उडीक खतम हो गई जमेन ते कबजा करन गए डी एस पी ते केस दर्जवाली खबर मेरी नजर दे सामने आगई पूरी खबर पड़न तो बाद मैंनू थोड़ी जी निराश्चावी होई क्योंके उस ते केस ता दर्जवालता सी पर उनू मतल करन बारे कुझ भी नहीं लिखिया गया सी मान चाया कुदरत ने ओदे चपेडता मारती पर मारी बड़ी होडी जी है जमें केसे बच्चे दे किसे स्याने ने समझाओन वास्ते पर टोकी जी मारी होगे एक खबर मेरे लिए पूरी तरह तसल्ली वाड़ी नहीं सी क्योंके असी दा सारा टबर इसली खोश होई फिर दे सी के चलोई कतकेशा नूता कीते दी सजा मिल गई गया गड़ुमी खबर ना होण करके मेरी अधी खुशी खतम होगी में ता हो तो नजारा होना सी जदो इस दुरेंदे डीएस्पी नू ग्रिफ्तार करके अधालग चपेश कीता जन्दा में आउस शूप कड़ी दा इंतजार करना शुरू कीता फिर एक दिन खबर आई दोशांच के रे डीएस्पी दी जमान तर जीर अध्द मैं समझ गया जिड़ा मैक मा अपने एक ममूली हॉल दार ते ड्राइवर दे अगे लम्मा पह सकते है वो अपने डीएस्पी नू इनीचे ती ग्रिफ्तार के में कर सकते है अधिकारियां दी मिली पोगतनाल उन्नू अदालत वेच जानदा समा देदता गया सी उन्स सेशन अदालत द्वारा उस डीएस्पी नू ग्रिफ्तार कर लेंदे हुकम भी जारी हो चुके सी एसली मैनू लागरेयासी ग्रिफ्तारी किसे भी समय हो सकती है कई दिन बीत गया परोदी ग्रिफ्तारी दी कोई खबर पड़न्नू नही सी मिल रही मैंना चौने आवी सारा खबार फुरोल मारदासी कई दिना बाद एक छोटी जी खबर पड़न्नू मिली विवाद्दांज करे डीएस्पी दा पट्याले विखेत तबादला मैनू इन्नी ज्यादा हरानी होई कि असी रोले विलेता दस मिन्ट चाके भी पुलिस वड़े आखर है इसी कि असी लेट हो गया उन्ना नू सेशन जाज दे हुकमा दा भी अजे तक पता नहीं लग सके कि उन्ना ने एक अधिकारी दी जमान दी अरजी रद हो चुकी है वरंट गृफतारी भी जारी हो चुकी है इसलिक कनून मताबक उन्नू गृफतार करना बढ़ना से मन्च सुआल भी उठ रहा सी कि सब कनून ता सिर्फ आम बंदियां लई है पुलिस लई ता कनून दी किताब एक रखेल मात तरी है फिर दिमाग चौन लग पया के छोटे करमचारियां दी ता मजबूरी हो सकती है पर कि उन्ना दे वड़ेद कारे भी सुते भाया कि उन्ना नू टीवी ते अखबाराज पर काशित खबरा मरे कोई भी जानकारी ने खुदा नखास ता जी के ते वरंट किसी आम बंदे दे जारी होए होंदे ता इस मैक मेंने इन ना होओ अल्ला मचा देना सी के रहे रबदा ना ये ता ओ गल होई पैसी माल को सौझाओ चोरो जाग पोगो असी जेस DSP नो इनसाफता देवता समझ के उसंगे बेंती तार बेंती करदे आ रहे सी हुनो दी असलिया तक बारानी खबरानाई लोकां दे सामने आ रहे सी उस उपर इराद्दाई कतल तो इलावा लुट मार असलायक ड्रांतम कॉन गंबी रूप्च जखमी करण आग अनेक कहीं तार आमा लाग चुकियां सी केवल एस मामलेची नहीं सगोईस तो पहला वी कई मामलेचो फसिया आया सी एनिया तार आमा लगण दे बावजूदो दी ग्रिफ्तारी अजे तक नहीं होई सी इना रिपोर्टा मताब कोईक वर्धी तारी पक्का गुंडा सी जड़ा थोड़े जे टुकडां पेचे कुछ वी करण वास्ते तियार बर तियार रहन्दा सी सबंधत विपागे इस मामलेच को उगल करना बनेया होयासी ताही उनुँ ग्रिफ्तार करके सीखां पेचे डखकन दी थां उदी बदली करती गई नयतिक्त था ये आख दी था के जे दिकारी नुँ अपने इन्ने जूदा केसां दे निबढंता कोदें ते कम नहीं करना चाहिए नाई वे पाग दे दी कारीयां द्वारा आ जाए दिकारीया नुँ किसे स्टेशन ते नियुक्त करना चाहिए पर सुआल उठदा है कि मैक म केड़ा है जित्तों आसी नेतिकता दी पाल करन लग पैस है ना कटेयां वाले करों लसी दी मंग हैरान नहीं हो रही है साधी सरकार ने डैन दी कुछ छड़ बच्चा चुकवा रख्या है ये इस बच्चे दी खैर कि थो याद बंदर ना लजेंग गल्लां करदा करदा मैं न राश हो जान दा सी तो चाट देने कई गल्लां सुना के मैंनों चड़ दी गल्लां लें हों दा सी यार की पता हो फ्रीद कोट उस जमेन जपिंडियां तोरियां बीजन गया हो वे ते अगल्या ने ओ ते चुठा के इस दर्ज करवापता हो वे तो उस विचारे जे बंदे गुंडाक ही जा रहे हैं ओ पला लोग दा इंसाफ दी मूरता गल्यां ते जमेना ते कबजे करन वाले था तेरे वरगे हों दे हैं जे आदकारी बेंसाफी दी गल करनी दूर कदे जे आ सोच भी नहीं सकता की हो गया जे हो दा उस ते रादा कतल दे मुकदमे दर्ज होए न उने कतल कीता था नहीं ते नहीं साबत होया है इसलिए तू के मैं आख सकता है विचारा जी आप उले सदकारी दोशी है करनोन नो अपना काम करन दे याद विंदर दिया व्यंग चाखियां जे यां किन यां सारी यां गल्ला मैंनो बड़ा स्कून दें दियां ते कई वर मे गैर गंबीर स्वाल भी उठा जानी है दो कमीने ताम अपने पापां दे बोज थल्ले आ गए वड़ा कमीना का दाएगा कुद्र दी मार हेठा एक दिन मैं याद विंदर नो पुछे है मेरा इशारा उस बेईमान स्पी वल से जीदे कोडा के साड़ी सारी सचाई चूट च तब दील हो जान दे सी उधे प्रेश्ट हथा जी कजई कलम आ चुकी सी जीनू के साड़े देश दी विचारी जी कनून दी किताब दी अदालता बड़ी मानता दिन दियां सी उधे कारवाडी जाज लगी है राबता नी बन गई उधे दे सेरते मच्रेया फिरता हुने ता एक दिने नू ट्रक पटका के परा मारने एक दन मेरी उधासी दूर कर लेगी आदविंदर ने पविखवानी कारते है यारो दे कारता निया पालिका ते कारज पालिका एक कों दिया ने उधे ता निया पालिका हुन दी भी कारज पालिका दे थल लेई इहो जे हालत विच तूँ दस नियापालिका के में सही फैसले दाएगी मेरा इशारा पती दे SP पाव कार्जपालिका दे पतनी दे के जज़ पाव नियापालिका दे एक महत्तपूरन हिस्सा होन तो सी नाली बड़े ठर मी नल बूलेया, जद सची मुच्ची नियाब़े कानू आए दिन प्रेश्ट कारजपालका दे ठले लगना पय जा जान दे, तो अजय निकम Scottish कार्जपालका दे वरुद विद्रो भी कर दिन दी हुंदी है उदी अपनी सुतंतर होंद भी था हुंदी है न्यामपालिका किना कचिर कार्जपालका दे थल्ले लाके जी सक दी है उन्हें उल्टा मैंनों ही सुवाल कर देता जे न्याम पालिका ते कार्ज पालिका नू रल मिलके चलन वेच फायदा हुन्दा होवे तो उन्हाने दूजियां तो की दाल लेणी है जे वाड खेत नू खारी होवे ते खेत नू भी कोई इतराज ना होवे तक किसे दा कीटेड दुख दा वाड नू आवे दोश दही जावे मैं दलील दूते अंग्रेजा ने साड़ी खसलती या जई बना देती है कि सानू पता ही नी लगदा कि कौण की नू खारे है जिस दिन खेत नू पूरी समझ ता दूर दी गल माडा मोटा जयावी पता लग गया ते कार्ज पालिका तक की निया पालिकावी साड़ी मगर पजी फिरू के इनसाफ लेलो ये सिर्फ प्रिष्ट टांचे दाई हेर फेरा होर कुछ नी या अध्विंदाने बड़ी द्रिडता न लाक्या ये सेस्टमी ता साड़ी तो बदलिया नी जा रहा पौणी सदी बीतन वाली है असी कत्ता केना जालमादी जुलमरें सेंदे रहांगे मैं आक के पुछे अबेशय कोदी दित्ती दलेल वी मैंनू जाच गेई सी लेर ता बड़े चेरदी शुरू होई पही है पर येनू सुनामी बढ़ंच किन्नी देर लगेगी उमेनी दासकदा आखर लोकानू बहती देर तक मुरखबनोना बड़ाओ खाती पेचीद्धा काम होंदे मैंनूनी लगदा कि अपनिया तेन्नो पालिकामाँ उच्चू कोई वियजेया काम कर रही है जिस्तों जन्तानू तर्वास बजदा होवे कि सरकार ता आहिस्ता ता साड़े पलेली डटके काम कर रही है जद सारे ता सारा आवायू तो चुक्के है तब दलाता जुरूर आएगा ते ओना भी चाहिद है ओ दिन दूर नहीं जदो न्यापालिका कनून दी रोश्नीच अपने फैसले सुनाया करेगी उन्हें बड़े गंबी रौचा किया मैंनू वियोदी गालते यकीन बज़न लग पैसी तन्वाद